देश के खिलाब काम करते थे उसके खिलाब करने का काम इस सरकार ने किया है सर हमने कोई संकोच इसमें नहीं किया है जो मित्र देशों के खिलाब भी भारत के लिए खिलाब प्रोपगेंडा खड़ा करते थे सर उसके खिलाब भी कड़ी करवाई की है तो मोधी सरकार के सूच सब्सक्राइब करेंगे जो देश के खिलाफ काम करते हैं लेकिर हमने उनके खिलाफ कड़ी कारवाई करने काम किया है क्योंकि इन में से कुछ लोग वह भी है जो जूट का प्रोपगेंडा करते हैं सर ये जी एस्टी की मिडिल में तो जाते हैं वहाँ पर वाज रही उठाते हैं यहाँ पर तक्तिया लेकर खड़े होते हैं जो कभी चुने हुए प्रत्रिंदी थे या हैं कुछ लोग आज भी तक्तियां लेके खड़े होगे कुछ बाहर खड़े होगे कुछ अंदर खड़े होगे माननीय उपसभापती महोग है आपके माध्यम से मैं माननीय मंत्री जी से पूछना चाहता हूँ कि ये मोड़स अपरेंडाई क्या है जिसमें नफरत और घ्रना के बयान देने वाले उन पर या तो कोई कारवाई नहीं होती है सांकेथिक होती है लेकिन जो फैक्ट चेकर है उन पर कारवाई होती है हाल के दिनों में हमने देखा है इस मोड़स अपरेंडाई के बारे में माननीय मंत्री जी बताए पूरे कानून नियम बने है जैसे अख़बारों के उपर प्रेस कॉंसल अफ इंडिया की बात है तो वो एक ऑटनुमस बाडी है उसकी स्टेटस है वो खुद सो मोटो भी उसके उपर कारवाई कर सकते हैं और अगर कोई शिकात करता तब भी कर सकते हैं इसी तरह से जो इलक्ट्रानिक मीडिया उसके केबल टेलिविजन डेटवर्क जो है उसके रूल के अनुसार प्रोग्राम कोड जो है उसको लेकर करना होता है इसने सर मिनिस्ट्री ऑफ इलक्ट्रानिक्स इन्फोमिशन टेकनोलोजी उनके जो रूल से कॉंटेंट को लेकर उसके उपर कारवाई करनी होती है कोई समाज में तनाव खड़ा करने का काम ना करे ये भी करना बहुत अवश्यक है और उनके खिलाव अगर कोई उनके खिलाव अगर कोई शिकाज करता है तो कानून उसके लिए अपना काम करता है जिसके उपर से हमारा मंद्राले स्विधी कोई कारवाई नहीं करता अलग लग राज्यों में कानून वियस्ता को देखने वे वहां कानून काम करता है सब्सक्राद करने पर फेक एकांट्स बना कर कर रहे हैं उनके क्या करवाई की जा रही है ऐसे कुछ निहित स्वार्थी तत्तों हैं जो भाद की छवी को भाद की स्थिर्ता को समाप्त करना चाहते हैं और भाद पुरी दुनिया में इसा प्रचातन चाहते हैं आईसे लोगों पर क्या कारवाई करने की विवस्ता की जा रही है सर्माने मंत्री जी ने बहुत महत्वपूर्ण एक सवाल पूछा है कि आखिरकार यह जो इंटरनेट पर फेक न्यू चलाई जाती है भारत के खिलाब प्रपगेंडा चलाई जाता है सर्थ यह मेटी के जो रूल है जो इंफर्मिशन टेकनोलोजी एक 2000 है सर्थ उसके सेक्शन 69-1 एक अनुसार सर्थ भारत की अखंडता और प्रपुता को ध्यान में रखते हुए और सर्थ डिफेंस भारत की रक्षा सुरक्षा की हम बात करते हैं उसको देखते हुए सर निर्णे समय समय पर किये जाते हैं और हाली में 2021 बाई में भी भारत सरकार के सुचना परसारन मंतराली ने सर कोई संगोच नहीं किया है सर एसे यूट्यूब चैनल्स के खिलाव कारवाई करने के लिए सर ऐसे लगबग 69 हमने चैनल्स को 94 यूट्यूब चैनल्स को और 19 सोचल मीडिया अकाउंट्स को सर बंद करने का काम किया है और 747 URL सो है जो यूनिफर्म रिसॉर्स लोकेटर है इनको बंद करने का काम भी सर जो देश के खिलाव काम करते थे उसके खिलाव करने का काम इस सरकार ने किया है सर ये आवाज तो अब करते हैं, ये जो लोग यहाँ पर खड़े सर, ये उनके खिलाफ आवाज नहीं करेंगे, जो देश के खिलाफ काम करते हैं, लेकिन हमने उनके खिलाफ करी करवाई करने काम किया है, क्योंकि इन में से कुछ लोग वो भी है, जो जूट का करते हैं, सर ये GST की मिटल में तो जाते हैं, वहाँ पर वाज नहीं उठाते हैं, ये आपर तक्तिया लेकर खड़े होते हैं, ये पता चलता है सर, इसमें क्या है? तब इसे असर पड़ता समाज पर, जैसे कि आप जानते हैं, कोविट समय में कई लोग भ्रमित चीजे पहला रहे थे, अगनी वीर के बारे में भ्रमित चीजे पहला रहे हैं, इनके बारे में क्या कर रहे हैं, समाचार पत्र के में छप जाती हैं, इनके खबरे हैं, उनके यह कोई ऐसा व्यक्ति फेक न्यूज नहीं फेला रहा है। यह वों लोगों की बात कर रहे हैं जो कभी चुने हुए प्रत्रिंती थे या हैं। करते हैं कि दोस्तों कोड़ वैक्सिन देश के लोगों ने लगाने का काम किया उनको मूत और जबाब दिया है जो लेकर ब्रहम पहलाते थे कुछ लोग से आज ये स्टी को लेकर दुश्परजार करते हैं लेकिन वहां पर मीटिंग मेंन के लोग वहां पर कुछ नहीं बोले स देश के सामने लाएं